कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल हो गए। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पिछली वीडियो में मैंने आपको जो है फ्रॉक की कटिंग बताई थी, box wali frock है और बीच से इसमें कट आएगा। ये मैंने बाजू है, बाजू में यहाँ से सिंपल सिलाई डाल दी है और ये हम मेरा जो है ये फ्रंट की बॉडी है, तो मैं इसमें जो डिज़ाइन लगाऊँगी, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर मैं गोल गले की कटिंग कर दूँगी। तो गोल गले की कटिंग कैसे करूँगी, यहाँ पर से मैं सिर्फ मीडियम साइज का गला बनाऊंगी। मैंने जो है इसमें गले का मेज़रमेंट जो छः इंच लिया है, क्योंकि मैं इसमें ज़्यादा डीप गला नहीं बना रही हूँ, मीडियम साइज का है। और इसमें यहाँ से भी ढाई इंच लिया है, चौड़ाई में ढाई इंच यहाँ से लिया हुआ है। यहाँ पर मैं एक इंच की इसमें इस तरह से गोलाई की शेप डाल दूँगी और इस तरह से मैं इसमें गोल गले की जो है ये कटिंग कर दूँगी। ये मैंने इसमें गोल गले की जो है कटिंग फ्रॉक में कर दी फ्रंट में। बैक में मैं थोड़ा नॉर्मल गला रखूंगी और ये मेरा यहाँ से इसका मिड पॉइंट आ गया। ओके, अब मैंने इसमें जो है जैसे आप देख सकते हैं फ्रॉक में रेड कलर भी है, ग्रीन कलर भी है, ब्लैक कलर भी है और इसमें हल्दी कलर भी है। ठीक है, अब इनमें से आप कोई भी कपड़ा अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैं क्या करूँगी, मैं इसमें जो है एक इंच का जो है एक इंच से ज़्यादा नहीं लूँगी, जितना एक इंच का कपड़ा जो मुझे चाहिए उतना मैं इस तरह से इसमें, ये देखिए इस तरह से मैं लंबाई में भी जितना चाहिए उतना ले लूँगी और चौड़ाई में मैं एक इंच से ज़्यादा नहीं लूँगी, उसकी मैं कटिंग कर दूँगी। मैंने चौड़ाई में एक इंच का कपड़ा ले लिया है और इसमें आयरन भी कर दिया है और मैं इस तरह से इसमें ऐड करूँगी। यहाँ से इसमें एक डिज़ाइन बनाऊँगी, क्योंकि मेरा इसके मिड पॉइंट से ही नीचे को इसी तरह की पट्टी बनेगी, जिससे जो है इसकी लुक बहुत अच्छी आएगी। मैंने इसमें ब्लैक कलर का कपड़ा ले लिया है। अब मैं इसकी जो इसमें पाइपिंग साइड में लगाऊंगी, तो साइड के लिए क्या करूंगी मैं, इसमें जितना मुझे चाहिए उतना कपड़ा मैं लूँगी, यानी कि मुझे जो इसमें इस तरह से मैं देख लूँगी, मेज़रमेंट भी ले सकते हैं आप। और इसको मैं डबल लहर में इस तरह से कर दूँगी और कम से कम मैं जो इसमें आधा इंच से ज़्यादा जो है एक इंच जो है इसे एक इंच से कम भी ले सकते हैं आप कपड़ा, डबल कपड़ा इस तरह से मैंने इसमें कटिंग कर देनी है। मैंने जो एक इंच का कपड़ा ले लिया चौड़ाई में और इसकी मैंने कटिंग कर दी, कटिंग कर दी। अब मैं इसमें बीच से ये जो हाफ हाफ है इसका, इसको मैं यहाँ से कट कर दूँगी।
अब मैंने क्या करना है, अब मैंने इसे जो ये सीधी साइड है और ये इसकी पुट्ठी साइड है, जो सीधी साइड है उसे इस तरह से डबल लहर में ले लूँगी। और इसमें ये जो मेरी पट्टी है इसमें पहले एक साइड से इस तरह से इसे ऊपर से रख कर इसके ऊपर से अब मैं सिलाई डालूँगी। ये भी ध्यान रखना, ये इसका मिड पॉइंट, यहाँ पर ये मेरा मिड पॉइंट है यहाँ पर, तो यहाँ पर ये आधा आना चाहिए। अब इस तरह से मैं इसके ऊपर से इसमें आराम से नीचे तक सिलाई डाल देती हूँ। आप देख सकते हैं एक साइड से मैंने ये पट्टी निकाल दी। अब दूसरी साइड से सेम इसी तरह से मैंने दूसरी पट्टी निकालनी है। इस तरह से इसे फोल्ड कर दिया है और ये एक इंच का लिया हुआ है जो कपड़ा, इसमें भी उल्टे सीधे का हमें ध्यान रखना है। और इसे इस तरह से फोल्ड करके दूसरी साइड से सेम इसी तरह से हमने देखिए डायरेक्ट ही हम पट्टी लगा रहे हैं इसमें। इस तरह से इसमें पूरे में हमने इसमें भी सिलाई डाल देनी है। आप देख सकते हैं हमारी कितनी सुंदर जो है पाइपिंग बन गई गले की। अब इसमें हम गोल गला बनाएँगे यहाँ से। ये देखिए इस तरह से ये बिल्कुल मिड पॉइंट है। अब गोल गले के लिए आप चाहे तो बुकरम वाला भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास बुकरम वाला भी नहीं है, आप देख सकते हैं ये बिल्कुल जो है कॉटन का कपड़ा है, एकदम ऐड हो जाएगा। तो हमने क्या करना है, ये देखिए हमने चौड़ाई में चार, साढ़े चार इंच ले लिया यहाँ से। अब ढाई इंच यहाँ से लेना है हमने इस तरह से। सेम उसी तरह से गले की कटिंग करनी है जैसी हमने फ्रॉक में की हुई है। और यहाँ से भी हमने छः इंच लेना है। छः इंच लेने के बाद यहाँ से भी हमने इस तरह से एक इंच की इसमें इस तरह से इसमें गोलाई की शेप डाल देनी है। बाकी जितना एक्स्ट्रा कपड़ा जैसे यहाँ पर ढाई इंच है तो ढाई इंच पर ही यहाँ पर मार्क लगा देना है और ढाई इंच ही यहाँ पर लगाना है। इस तरह से पूरे में हमने इसी तरह का मार्क लगा देना है। पहले हमने बाहर से इसकी कटिंग कर दी, अब हमने गले की कटिंग कर देनी है। कटिंग कर दी। अब हमने इसमें ये देखिए ये हमारी सीधी साइड है, आप चाहे तो इसमें सिलाई भी डाल सकते हैं, तुरपाई भी कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगता है वैसा कर सकते हैं आप। ये देखिए दोनों सीधी साइड को अंदर ले लिया हमने और हमने इस तरह से इसके ऊपर से हमने एक सिलाई डाल देनी है। आप देख सकते हैं हमने इसमें कपड़ा भी ऐड कर दिया और हल्के हल्के इसके ऊपर से कट डाल दिए। अब इसकी फिनिशिंग और अच्छी आए तो हमने इसमें क्या करना है, इसके ऊपर से भी, ये हमारी सीधी साइड है, इसके ऊपर से बिल्कुल यहाँ से साइड से इसमें एक सिलाई डाल देनी है। इससे जो हमारा गला बिल्कुल परफेक्ट सही स्टिच होता है और इसमें बाहर को बिल्कुल भी सिलाई नहीं दिखती। इस तरह से हमने इसके ऊपर से सिलाई डाल देनी है एक आराम से।
पूरे में हमने इसी तरह से पूरे में ऐसे ही सिलाई डाल देनी है। ये हमारी बैक की बॉडी है तो इसमें हमने सिर्फ़ डेढ़ इंच से एक्स्ट्रा जो है नीचे को, ये देखिए डेढ़ इंच का गोलाई में हमने इसमें ज़्यादा डीप नहीं लेना है, डेढ़ इंच की गोलाई में काट लेना है। और इसमें जो है अब आप चाहे तो रेबदार कपड़ा लगा सकते हैं, अवेलेबल है तो या बना सकते हैं, जैसे ये सीधा है तो हम इसे रेबदार बना देंगे। काली पाइपिंग भी, ब्लैक कलर की पाइपिंग भी आप इसमें लगा सकते हैं। मैं इसमें बिल्कुल सिंपल ही गला बना रही हूँ, पाइपिंग नहीं लगा रही हूँ। लेकिन आपने अगर इसे और सुंदर बनाना है तो इसमें आप जो है ब्लैक कलर की पाइपिंग भी लगा सकते हैं। मैंने रेबदार कपड़ा काट दिया और ये मेरी सीधी साइड है यहाँ से। डबल लहर में से कपड़े को लेना है हमने फैब्रिक को और इसे इस तरह से पूरे में इस तरह से स्टिच करके इसके ऊपर से भी सेम हुए ऐसी ही सिलाई डालनी जैसी हमने इसमें गोल गले में डाली हुई है। मैंने डायरेक्ट इसमें सिलाई डाल दी, इसमें कोई इसमें यहाँ से नहीं डाली, डायरेक्ट इसमें सिलाई डाल दी। और क्योंकि बैक का है तो ज़्यादा पता नहीं लगेगा। अब मैं इसमें सबसे पहले क्या कर लूँगी, इसमें ऊपर से शोल्डर को स्टिच कर दूँगी। तो किस तरह से शोल्डर स्टिच करूँगी, सीधे उल्टे का हमें विशेष ध्यान रखना है। और ये देखिए इस तरह से दोनों को इस तरह से हमने मिलाना है आपस में। और ये देखिए यहाँ पर हमने किस तरह से सिलाई डालनी है, यहाँ पर इसे हमने यहाँ पर जो जितना चाहिए हमने इस तरह से इसे फोल्ड कर देना है यहाँ से इस तरह से। और ये एक्स्ट्रा इसे भी अंदर को अंदर की तरफ़ फोल्ड करके इसमें डबल सिलाई डाल देनी है हमने। दोनों साइड ऐसा ही करना है। आप देख सकते हैं हमने बॉडी को स्टिच कर दिया और यहाँ से आप देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग भी हमारी कितनी क्लियर I है। यहाँ से अब तुरपाई करेंगे किस तरह से हमने किया वो मैंने आपको यहाँ पर भी बताया। ये देखिए किस तरह से इसे फोल्ड कर दिया और उसके बाद जब हम इसे सीधा करेंगे तो इस तरह से हमारा बिल्कुल सीधा आ जाएगा। और आप देख सकते हैं हमारी बॉडी तो रेडी हो चुकी है। देखिए अब हम घेरे में किस तरह से डिज़ाइन बनाएँगे। अब आप इसमें चाहे तो बटन भी लगा सकते हैं, ब्लैक जो भी कलर आपके पास अवेलेबल है उसके बटन खुद बनाकर हाथ से भी लगा सकते हैं। सिंपल भी आपको दे, आप देख सकते हैं बहुत सुंदर लग रही है। अब हम हमारे पास जो घेरा है उसको हम अभी स्टिच करते हैं। ये हमारे पास घेरा है और घेरे में भी आप आपको मैंने बताया था कि जब घेरे की कटिंग की थी तो सिर्फ एक साइड ये ही खुली है और सारी इसमें बंद है। यहाँ पर भी मैंने कट लगाया हुआ जो मिड पॉइंट है और यहाँ पर भी कट लगाया हुआ है। ये जो वाली ये वाली साइड है ये हम फ्रंट में लाएँगे और साइड वाली साइड ये ये हमारी साइड को जाएगी। इसमें हम सिलाई डालेंगे लेकिन हमने इसमें कटिंग नहीं की हुई है, पतली सिलाई डाल देंगे। आप चाहे तो यहाँ तक इसमें सिलाई डाल सकते हैं, आधे तक, नीचे को घेरा ऐसे ही रख सकते हैं। तो तो हमने किस तरह से इसमें स्टिच करना, सबसे पहले तो हमने इसमें जो ये वाला पॉइंट है इसमें हमने जहाँ तक आप चाहे वहाँ तक हमने इसे ऐड करना है, मतलब स्टिच करना है। जैसे आप चाहे तो घेरा यहाँ से पूरा घेरा जो फ्रंट का आगे का है ये हमारे यहाँ आएगा, तो आप चाहे तो इसे खुला ही रख सकते हैं कमर से नीचे तक। अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो आप कम से कम इसमें जो है बीस इंच के अबव, जैसे बीस इंच का घेरा गया, वहाँ से ऊपर जो आप इसे बंद भी कर सकते हैं। सबसे पहले हमने आप देख सकते हैं इसके यहाँ से जो हमने आधे तक जितना हमें चाहिए उतने तक हमने इसमें डबल सिलाई कर दी है। ये हमारा मिड पॉइंट में आएगा। तो किस तरह से आएगा तो हमने अब इसमें आप देख सकते हैं मैंने जो इसका जो ये ये वाला पॉइंट है, ये साइड में आएगा, इनमें दो कट लगाए हुए हैं और ये वाला जो है बीच में आएगा, ये वाला और जहाँ से हमने सिलाई डाली है, ये दोनों पॉइंट हमारे फ्रंट में ही आएगा और ये बैक में आएगा। तो हमने किस तरह से अब इसमें हम कैसी भी प्लेटें डाल सकते हैं इसमें, बॉक्स वाली जैसी भी आपको अच्छी लगती है तो मैं इसमें जो है बॉक्स वाली बनाऊँगी। तो ये मेरा इसका ये साइड का है, ये वाला तो ये मैंने साइड में लेना है, ये देखिए इस तरह से। पहले तो हमने दोनों साइड से कट कट लगाने हैं। कैसे कट लगाने हैं? जैसे ये हमारी बॉडी का कमर का, कमर वाला हिस्सा है ना ये तो इसमें जहाँ पर हमारा ये देखिए फिटिंग, जहाँ पर हमने फिटिंग ली हुई है, यहाँ पर हमने फिटिंग ली हुई है और इसमें आप देख सकते हैं दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लिया हुआ है। तो जहाँ पर हमारी फिटिंग आ रही है वहाँ पर हमने एक कट लगा देना है। इस तरह से कट लगा दिया। तो इससे हम क्या करेंगे, इससे आगे जो है हमारी प्लेटें बनेंगी, इससे पीछे हम सिंपल लेंगे। तो किस तरह से अब स्टार्ट करते हैं, तो ये देखिए ये हमारा साइड, जैसे ये हमारा फ्रंट हो गया और यहाँ पर जहाँ पर हमने ये देखिए कट लगाया हुआ है, ये ये हमारा साइड को जाएगा। तो और ये भी ध्यान रखना है कि ये हमारा फ्रंट का है, ये हमारा फ्रंट वाला हिस्सा है और ये वाला भी हमारा फ्रंट वाला हिस्सा है, यानी कि फ्रंट में ही ये वाली सिलाई आनी चाहिए। लेकिन इससे पहले हमने एक और काम करना है। क्या काम करना है, जैसे ये हमने इसमें सिलाई तो डाल दी, लेकिन हमने वो पट्टी तो नहीं डाली, डायरेक्ट हमने इसमें वो प्लेटें नहीं डालनी है। जैसी आप देख सकते हैं ये बॉडी है, बॉडी में हमने इस तरह की प्लेट डाली हुई है, डाली हुई है ना ऐसे पाइपिंग वाली। तो सेम वैसी कैसे डालेंगे हम, तो हमने फिर वही प्रोसेस करना है। क्या करना है हमने, जैसे ये हमारे पास जैसे कपड़ा बचा बचा भी होना चाहिए हमारे पास कपड़ा, जैसे ये हमारे पास कपड़ा है, अब हमने सेम उतना ही लेना है जितना जो हमें चाहिए। जहाँ तक हमारा कट लगा हो वहाँ तक ही मैंने अभी लगाई हुई है पाइपिंग। नीचे अभी खुला है, यहाँ पर नहीं लगाई, मैं बताऊंगी किस तरह से लगाएंगे। सबसे पहले तो हमने जो ये वाला पार्ट है हमारा, एक साइड से हमने इसमें सिलाई डाल देनी है, दूसरे पार्ट में ही हमें इसे ऐड करना होगा। अब हम दूसरी साइड भी सेम ऐसी ही पट्टी लगा देते हैं निकाल कर। हमने इसमें आप देख सकते हैं बहुत सारा नीचे को मार्जिन रखा हुआ ताकि हमारी बाद में जो ये पाइपिंग निकले नहीं, या जैसे कई बार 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 धोने से कपड़ा जो है कमज़ोर पड़कर इसमें जो है ये धागे निकलते रहते हैं, तो वो ऐसे नहीं निकलेंगे क्योंकि हमने इसमें काफ़ी मार्जिन रखा हुआ है। अब हम दूसरी साइड से सेम ऐसे ही लगा लेंगे।
आप देख सकते हैं हम यहाँ कट के पास पहुँच गए, ऊपर से हमने पूरे में इसमें पाइपिंग लगा दी। अब हमने क्या विशेष ध्यान रखना है, यहाँ पर हमारी फिनिशिंग बहुत अच्छी आनी चाहिए, सफाई सफाई से आना चाहिए। तो ये देखिए आप देख सकते हैं ये हमारा नीचे वाला कपड़ा है और ये देखिए जो ये वाला है, अब यहाँ पर हमने कट लगाया हुआ है तो यहाँ तक ही स्टिच किया और यहाँ से हम अलग से सिलाई डालेंगे उससे पहले, और यहाँ पर भी हम पक्का करेंगे थोड़ा सा, बाद में करूँगी मैं। अभी मैं आपको क्या बता रही हूँ, ये देखिए अब हमने क्या ध्यान रखना है, यहाँ से इसे आप चाहे तो पहले इसमें सिलाई डाल लेनी है, पहले ही यहाँ पर सिलाई डाल देनी है ताकि कपड़ा बाहर को नहीं निकले। अब हमने इसके ऊपर ये रखना है कपड़ा साथ में, ये जो हमने एक्स्ट्रा लिया हुआ है, और उसके बाद हमने यहाँ से पाइपिंग इस तरह से निकालनी है, इस तरह से बंद वाली साइड से, दूसरी साइड से बाद में हमने इसमें पाइपिंग निकालनी है। तो इसे हम अच्छी तरह से इस तरह से इसमें सिलाई कर लेनी है हमने, यहाँ से इसमें सिलाई करनी है, यहाँ से यहाँ से इसमें डायरेक्ट नीचे तक जो हमने इसी तरह से सिलाई डालनी है। ये देखिए आप देख सकते हैं इस तरह से इसे हल्का सा फोल्ड किया और ये जो हमारा ये देखिए ये वाला भी एक बराबर फोल्ड होना चाहिए, ये वाला, ये देखिए इस तरह से, और इसमें पाइपिंग जो है दिखनी चाहिए वैसी जैसी हमारी दिख रही थी पहले, इस तरह से। ये देखिए आप देख सकते हैं ये भी हमने बिल्कुल बराबर लिया हुआ है, अंदर को कपड़ा कर दिया है और आपके ऐसे सही नहीं आ रहा है तो मैंने आपको पहले बता दिया कि इसके ऊपर से पहले ही सिलाई डाल देनी ताकि ताकि आपकी फिनिशिंग बहुत अच्छे से आए। आप देख सकते हैं इसमें ये देखिए बिल्कुल एक बराबर फिनिशिंग आई है हमारी। ये देखिए यहाँ से हमने ये जो कट डाला हुआ है यहाँ पर हम जो क्या करेंगे इसे इस तरह से फोल्ड करके इसमें सिलाई डालेंगे। अब हमने दूसरी साइड ये जो दूसरी पाइपिंग है अब हमने दूसरी साइड से पाइपिंग बनानी है। जैसे हमने फ्रंट वाली बना दी तो हमारी इसमें फिनिशिंग अच्छी आएगी, अगर पहले हम यहाँ से बनाते तो यहाँ पर हमारी लुक अच्छी नहीं आनी थी, यहाँ से ही पहले हमने पाइपिंग तैयार करनी है। ये देखिए अब दूसरी साइड से भी सेम इसी तरह से इसकी फिनिशिंग करनी है बिल्कुल। ये देखिए यहाँ से इसे ये जो एक इंच का इसे अंदर डाल देना है और इसमें अगर आपका देखिए ये कपड़ा तो मेरे पास कॉटन का है तो एकदम जो स्टिच हो रहा है, लेकिन अगर आपका सिल्क में है तो आपने इसमें पहले आयरन कर लेना है। और अब ये देखिए इस तरह से जितना हमें चाहिए उतना ही हम इस तरह से फोल्ड कर रहे हैं और पूरे में हमने इसी तरह से सिलाई डालनी है। इसे डबल कर लेना है कपड़े को इस तरह से और यहाँ पर भी जितना हमें चाहिए उतना हमने इस तरह से लेके आप देख सकते हैं हमारी पाइपिंग कितनी सुंदर आ गई है इसमें, आप देख सकते हैं। देखिए अब हमने यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी अब सिलाई डाल लेते हैं। ये जो हमारा कट जो हमने कट लगाया हुआ इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर से भी हम सिलाई डाल देंगे। उल्टी उल्टे सीधे का ध्यान रखना है।
और इसमें भी हमने सिलाई डाल देनी है। जो हमारी इसमें फिनिशिंग है वो अच्छी आनी चाहिए, बिल्कुल भी इसमें सिलाई में कहीं भी सिलवट नहीं आनी चाहिए। इस तरह से हमने यहाँ जहाँ तक हमारा कट है, वहाँ तक हमने इसमें अच्छे से सिलाई डाल देनी है। यहाँ पर हमने कट डाला हुआ है, यहाँ पर भी हमने अच्छी इसकी फिनिशिंग करनी है। पूरा हमने इसमें ये पाइपिंग लगा दी है और इसमें ये देखिए, ये भी इसकी भी लुक कितनी अच्छी आ गई कट वाली। अब हमने इसमें जो बॉडी जो है, इसमें हमने ये वाली बॉक्स वाली इसमें प्लेटें डालनी की इस तरह से ये हमारा मिड पॉइंट है। और इसी तरह इसमें हमने जो ये हम हमने बॉडी बनाई है, बॉडी में भी देखना है, ये हमारा फ्रंट वाला है। इस तरह से ये देखिए, यहाँ पर तो कोई प्लेट नहीं डलेगी, इन दोनों को हमने एक बराबर इस तरह से यहाँ से स्टिच कर लेना है और फिर सारे से, सारे में हमने एक बराबर प्लेटें डालनी है। यहाँ पर हमने डबल सिलाई डाल देनी है। सिलाई डाल दी। अब हमने इस तरह से पलटी मार लेनी है और ये हमारा कमर वाला हिस्सा है। यहाँ पर जहाँ पर हमने कट लगाया हुआ है वहाँ से हमने प्लेटें लगानी शुरू करनी है। यहाँ तक हमने बिल्कुल सीधा ही लेना है। यहाँ पर हमने ये कट लगाया हुआ है, यहाँ से हमने इस तरह से प्लेटें डालनी है। जहाँ तक हमने नीचे वाला कट डाला वहाँ तक हमने सीधा लेना है इसे। अब हमने इसमें बॉक्स वाली प्लेटें डालनी है। इतना ये देखिए, ये वाला, ये पूरा घेरा जो हमारा इसमें ही ऐड होगा। तो किस तरह से प्लेट वाली डालेंगे, ये देखिए एक इंच अंदर को, जितना भी आपके पास घेरा उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। इस तरह से ये देखिए, एक हमने प्लेट बाहर को लेनी है और एक हमने अंदर को लेनी है। इस तरह से हमने इसमें प्लेटें डालनी है। प्लेटें हमारी एक बराबर बननी चाहिए, कोई भी छोटी बड़ी या कम ज़्यादा नहीं बननी चाहिए। ये देखिए, आपने जो है ध्यान रखना है पहले ही, या आप कच्चा कर सकते हैं इसमें, लेकिन मैं इसमें डायरेक्ट बना रही हूँ क्योंकि मुझे पता है कि कितनी प्लेटें कहाँ पर आएगी। एक साइड से प्लेट डाल दी, अब दूसरी साइड भी सेम ऐसे ही डालनी है, बॉक्स वाली। एक प्लेट पल्ली साइड को और एक अपनी तरफ़ को, दोनों साइड को बनानी है प्लेटें। ये देखिए इस तरह से।
ये हमारा कट है, कट ये देखिए यहाँ तक मिलाना है हमें इसे। और दूसरा कट जो यहाँ पर दूसरा कट जो लगाया हुआ वहाँ तक हमने इसमें सीधा ही लेना है और उसके बाद हमने इस तरह से प्लेटें डाल लेनी है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं हमारे फ्रंट के घेरे की जो है, ये देखिए, जो फ्रंट का घेरा उसमें प्लेटें बन चुकी है। बैक में भी सेम ऐसे ही हम प्लेटें डालेंगे। हमारा घेरा पूरा रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं इसमें। अब हमने इसमें जो है, यहाँ ये देखिए घेरे में प्लेटें कितनी अच्छी बन गई है। अब हमने इसमें जो है, यहाँ से जो बॉडी है, यहाँ पर हमने सिलाई डालनी है। तो किस तरह से सिलाई डालनी है, ये हमारी बॉडी है। यहाँ पर हम हिप तक जो है इसमें सिलाई डालेंगे, सिर्फ़ हिप तक, क्योंकि हमने यहाँ से कोई सिलाई कट नहीं डाला हुआ तो हिप तक हम इसमें सिलाई डालेंगे। आप चाहे तो नीचे तक भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने हिप तक ही सिलाई डालनी है इसमें। और उसके बाद इसमें बाजू ऐड करनी है। जैसे यहाँ पर मैं फिटिंग की सिलाई डालूँगी और उसके बाद बाजू ऐड कर लूँगी, जिससे जो मेरी फ्रॉक रेडी हो जाएगी। मैंने दोनों साइड से इसमें फिटिंग की सिलाई डाल दी है। अब मैं जो बाजू में जो है, इसमें देखिए मैंने नीचे से सिलाई डाली है, इसमें जो इस तरह से सीधी साइड को अंदर को करके इसमें जो मैं यहाँ से जो फिटिंग की सिलाई डालूँगी, जो मेरी फिटिंग है उसकी सिलाई डालूँगी यहाँ से पूरी मोहरी में और उसके बाद इसकी ये देखिए जहाँ पर मेरा आर्मोल है वहाँ पर मैं इसे स्टिच करूँगी।
इस तरह से आप देख सकते हैं कितनी सुंदर फ्रॉक बन चुकी है और इसमें फ्रंट का जो पाइपिंग निकाली हुई हमने इसी कलर में तो कितनी सुंदर लगी। तो आप इस तरह से जैसे शॉप में, मार्केट में हम जाते हैं तो हमें जो है अपने साइज़ की फ़्रॉक नहीं मिलती है और आप देख सकते हैं फ्रॉक कॉटन का है इसमें कपड़ा भी और आप देख सकते हैं इसकी कितनी सुंदर इसकी जो है पाइपिंग हमारी निकली हुई है, क्लियर आई हुई है बिल्कुल। फ्रॉक में फ्रंट में आई हुई है और नीचे से हमने इसमें कट डाला हुआ है जो अभी दिख नहीं रहा है, इसे हमारे हमारे पास अभी दिख नहीं रहा है इसमें। यहाँ हमने नीचे से इसमें ये देखिए यहाँ पर हमने इसमें कट लगाया हुआ है आधे से। आप चाहे तो कमर से भी ऊपर से इसमें कट लगा सकते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watch me.